हेलो एवरीवन, हमने अपने चैनल पर अब TGT PGT में जो मैथ्स आती है उसका भी सोल्यूशन देना शुरू कर दिया है। तो ये जो क्वेश्चन लिया गया ये थ्योरी ऑफ equation algebra का पार्ट इसे माना जाता है, या यूँ भी कह सकते हो कि इसमें जो लगने वाला कॉन्सेप्ट वो Demoiver's Theorem पर बेस्ड है। तो इसे आप ट्रिग्नोमेट्री का पार्ट मान सकते हो, क्योंकि पहले यूपी बोर्ड में छः बुक्स होती थी तो ट्रिग्नोमेट्री के अंदर चैप्टर होता था, Demoiver's Theorem उसमें यूज हो रही होती थी, तो उसका भी पार्ट हो सकता है। या algebra का मैंने क्यों कहा, क्योंकि जब roots निकालोगे तो यहाँ पे हम लोग डिस्क्रिमिनेंट जो निकालते थे b square minus four a c, वो यूज करके एक क्वाड्रेटिक फार्मूला होता है जिसे हिंदी में श्रीधराचार्य सूत्र भी जानते हैं, तो उसका भी यूज करके इसके roots निकलेंगे। roots की इसने बात करी ही है, वो लगेगा। आप इसे Complex Number का भी पार्ट मान सकते हैं। Complex Number पे जब इसके roots निकल आएंगे तो इमेजिनरी roots आयोटा के टर्म्स में आएंगे, तो वो हो जाएगा आपका पोलर फॉर्म में बदलना पड़ेगा हमें सॉल्व करने के लिए। तो ये विवादास्पद भी कह सकते हो, लेकिन मैं इसे roots की वजह से इसको थ्योरी ऑफ equation का पार्ट मान के करा रहा हूँ। और ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन की सीरीज है, ये भी पूछा गया क्वेश्चन 2015 में। तो क्या करेंगे देखते हैं इस क्वेश्चन को। हमें जो equation दी गई वो है x square minus two x plus four है इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पे ए इक्वल टू कितना वन हो गया, बी इक्वल टू कितना माइनस का टू हो गया, सी इक्वल टू कितना फोर हो गया। अब जब इसके फैक्टर आप करोगे, फैक्टर तो होंगे नहीं, आप इसे श्रीधराचार्य लगाओगे तो x equal to minus b plus minus under root b square minus four a c वाला फार्मूला आप जब लगाओगे अपॉन टू ए करके, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू आ जाएगी one plus minus root three i आ जाएगी। मैं इसकी डायरेक्ट कैलकुलेशन कर चुका हूँ तो वो लिख दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि कम समय में हमें ज़्यादा चीज़ें बतानी है, ठीक है। तो ये आप इसे लिख लोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। अब देखो दो roots इसके अल्फा और बीटा है, तो x की वैल्यू दो है प्लस माइनस के साथ, तो अल्फा की वैल्यू मैं प्लस के साथ ले लेता हूँ, वो होगी हमारी one plus root three i, और बीटा की वैल्यू मैं ले लेता हूँ माइनस के साथ one minus root three iota. अब इसको पोलर फॉर्म में बदलना है, तो पोलर फॉर्म में कैसे बदलते थे, हम लिख दे रहे हैं फॉर्म, अगर कोई complex number a plus i b हो, उसको हम लोग पोलर फॉर्म लिखते हैं r equal to cos theta plus i sine theta, ठीक है। ये आपको निकालना आता है, ठीक है, तो वो मैं बताऊंगा नहीं कैसे आएगा, मैं डायरेक्ट वैल्यू ही लिखूंगा। तो आर जहाँ पे क्या होता था under a square plus b square, क्योंकि अब आप प्रैक्टिस कर रहे हो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की, तो उसमें कॉन्सेप्ट की उम्मीद ना करो, क्वेश्चन बाई क्वेश्चन है ना। अगर आपको लगता है कि डिटेल में होना चाहिए तो मैं और डिटेल में कर लूंगा, ठीक है। फिलहाल देखते हैं इसका, जब complex फॉर्म में अल्फा की वैल्यू लिखोगे तो under a square plus b square यहाँ से क्या आएगा, रूट थ्री का square three plus one two हो जाएगा, तो two cos root three by two यहाँ पे आ जाएगा पाई बाई थ्री साइन के साथ में, और वन बाई टू कॉस के साथ आएगा pi by three, cos pi by three plus i sine pi by three, इसका पोलर फॉर्म बन जाएगा, ठीक है। मैंने क्या किया है, ए बी की वैल्यू निकालने के बाद थीटा की वैल्यू निकाली और इस वाली equation में रख दिया, तो ये पोलर फॉर्म होता है, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे बीटा का भी निकाल लो पोलर फॉर्म, सब कुछ सेम है, आर भी सेम रहेगा, एंगल भी वही, बस माइनस साइन लगा हुआ है, इसलिए यहाँ पे क्या कर देंगे हम लोग, साइन के बीच में माइनस लगा लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो पोलर फॉर्म आ गया two cos pi by three minus i sine pi by three.
इस तरह से। अब हमसे जो कहा वो करते हैं, उसने कहा अल्फा की पावर एन करो, तो अल्फा की पावर एन करते हैं तो two cos pi by three plus i sine pi by three whole power कितनी एन लगाएंगे। तो ये जो एन पावर है, यहाँ पे ब्रैकेट भी होगा, एन पावर जो है टू को भी मिलेगी और इसको भी मिलेगी, तो टू की पावर हो जाएगा एन। स्क्रीन पे आ रहा है नहीं आ रहा, चलो इधर देख लेते हैं। जब आप अल्फा की पावर एन निकालोगे तो यहाँ पे Demoiver's Theorem कहती है, अभी Demoiver's Theorem ना लगा के पहले टू को पावर दे देते हैं, टू की पावर एन लगा लेते हैं, ठीक है। और अंदर वाले में Demoiver's Theorem लगेगी जो कि है cos pi by three plus i sine pi by three. एक में अप्लाई करते हैं, दूसरा बीटा की वैल्यू आप डायरेक्ट लिख लेंगे। यहाँ पे एन पावर, स्क्रीन से भी बाहर जा रहा है, okay, plus i sine pi by three, थोड़ा छोटा लिख देते हैं एन। अभी जो एन पावर है एंगल में मल्टीप्लाई हो जाते हैं, तो क्या मिलेगा हमें, टू की power n cos angle multiply कर दो एन को, n pi by three plus i sine angle में यहाँ भी मल्टीप्लाई करो एन पाई बाई थ्री, है ना। तो ये Demoiver's Theorem से हमने लिख लिया इसको। ऐसे बीटा की पावर एन जब निकालोगे उसमें भी टू की पावर एन हो जाएगा, एंगल में भी मल्टीप्लाई होगा, तो डायरेक्ट क्या आएगा वो मैं लिख दे रहा हूँ, टू की power n cos n pi by three minus i sine n pi by three, ठीक है। अब हमसे जो पूछा गया वो निकालते, उसने कहा अल्फा की पावर एन निकालो प्लस बीटा की पावर एन निकालो। तो अल्फा की पावर एन प्लस बीटा की पावर जब एन निकालोगे तो इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा, इसको इसको ऐड करोगे, दोनों ये equation मान लो है आपकी, एक ये equation है, ये अल्फा की पावर एन है, इन दोनों को ऐड करो। तो यहाँ पे जो माइनस का i sine n pi by three है वो प्लस वाले से कैंसिल हो रहे होंगे, तो ये टू की पावर एन तो कॉमन हो जाएगा और ये एक बार इधर मिलेगा इधर मिलेगा, तो डबल आ जाएगा two cos n pi by three, ये दो गुना हो जाएगा। अब यहाँ पे टू की पावर वन भी है, ये एन भी है, तो टोटल टू की पावर कितनी होगी, n plus one cos n pi by three, ये आपका आंसर हो जाएगा। चेक कर लो कौन सा ऑप्शन बना आपका, ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए। तो इस तरह से हमें क्वेश्चन को करना होगा। आपकी अगर नॉलेज है तो आप और भी फास्ट इसे कर सकते थे, ठीक है। तो कुछ इस तरह से सोल्यूशन रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, साथ ही साथ आप चैनल को सपोर्ट जरूर करें, हम पूरी सीरीज देने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं बच्चों next, thank you very much.